How to fix Among Us error lag problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अमंग अस के लैग प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये गेम जो है, ठीक है, अगर आप खेलते तो एडिक्टेड है, अगर आप नहीं खेलते तो दोस्तों आपके लिए बोरिंग है, ठीक है। तो यही एक रीज़न है। तो कई लोग इसको खेलते भी है, कई लोग इसको नहीं खेलते हैं, ठीक है। जो लोग को समझ में आते हैं वो खेलते हैं, जो लोग को समझ में नहीं आते वो नहीं खेलते। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने खेल के देखा तो बहुत ही अच्छा है यहाँ पर गेम, ठीक है। क्वालिटी वगैरह में थोड़ा सा प्रॉब्लम तो है, क्वालिटी इतना ज़्यादा जो है खास तो नहीं है, लेकिन गेम पे जो है बहुत ही मज़ा आते हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर टॉपिक पर आते हैं और हमारा जो कंटेंट है उसमें कॉन्सेंट्रेट करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो लेग का इशू हो रहा है आपको, ठीक है, जो आपको लेग का इशू हो रहा है, तो लेग प्रॉब्लम जो है दोस्तों यहाँ पर आपको गेम के वजह से भी हो सकते हैं, डिवाइस के वजह से भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर यह देखना है कि आपके डिवाइस में प्रॉब्लम है या फिर गेम के अंदर पे, ठीक है। मैं आपको गेम का आसान सा सॉल्यूशन बता देता हूँ, उसको फॉलो कर लीजिए, गेम लैग कभी नहीं करेगा। मैंने दोस्तों बहुत गेम इसको जो है खेल के देखा है, बहुत लंबे समय लॉन्ग गेम प्ले मैंने इसको करके देखा है, कोई भी लैग यहाँ पर नहीं है गेम पे, ठीक है। तो ये गेम ही ऐसा है, लेकिन दोस्तों फिर भी होता है। तो चलिए मैं आपको लैगिंग का सॉल्यूशन बता देता हूँ, सिंपली आप उसको फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब वगैरह नहीं किया है तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर लैगिंग का जो इशू है उसको फिक्स करने के लिए, ठीक है, गेमिंग पे लेके तो आप गेम को एक बार अपडेट कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर जाइए और just type here Among Us, A M O N G Among Us, okay. So now यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपडेट कर देना है आपका गेम। अपडेट वगैरह करने के बाद दोस्तों मोबाइल सेटिंग पर जाए, स्क्रॉल डाउन करें, ऐप्स के अंदर पे जाए और मैनेज ऐप पर जाए, मैनेज ऐप इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट, ठीक है, आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद अमंग अस को ओपन करें, फोर्स स्टॉप करके ओके कीजिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके करना है ताकि आपका जो स्टोरेज है वो कम हो जाए, ठीक है। तो ये कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों बैक कीजिए, बैक करने के बाद डिवाइस को रिस्टार्ट वगैरह कीजिए, गेम को प्ले करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। कई बार दोस्तों क्या होता है, गेम पे काफ़ी ज़्यादा कैश डेटा होने की वजह से प्रॉब्लम आ जाते हैं, तो आपको वो क्लियर कर देना है तो लैगिंग का इशू फिक्स हो जाते हैं। अगर इससे फिक्स होता है प्रॉब्लम, अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों मान लीजिए इसके बाद भी प्रॉब्लम जो है सॉल्व नहीं हो रहा है, आपको लैगिंग का इशू हो रहा है, तो दोस्तों अबाउट फ़ोन पर जाए, स्टोरेज को ओपन करें और कैश डाटा जो दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे डिवाइस के कैश को क्लियर कर दीजिए और ओके कीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो कैश को क्लियर करके देखिए, अगर आपके पास काफ़ी सारा एप्लीकेशन है और आपके जो स्टोरेज है ऑलमोस्ट फुल है तो एप्लीकेशंस अनइंस्टॉल कीजिए, ठीक है। अनयूज एप्लीकेशन अनइंस्टॉल कीजिए। साथ ही साथ कोई बैड एप्लीकेशन है जो कि आप प्ले स्टोर के बाहर से इंस्टॉल करते हैं तो उन सबको भी अनइंस्टॉल कर दीजिए और अपने स्टोरेज को एम्प्टी कीजिए, फ्री अप कीजिए, ठीक है। उसके बाद डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दे और डिवाइस सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोन का जो लेगिंग इश्यू है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये जो मैं आपको अभी सॉल्यूशन बता रहा हूँ वो है दोस्तों फ़ोन लेगिंग का सॉल्यूशन, ठीक है। तो गेम का लेगिंग का इशू मैंने आपको बता दिया है कैसे आपको फिक्स करना है। लेकिन अगर गेम पे आपको लेगिंग नहीं हो रहा है तो फ़ोन की वजह से लेगिंग होते हैं, तो फ़ोन दोस्तों आप उसको फ्री अप वगैरह करके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लीजिए इसके बाद भी प्रॉब्लम कर रहा है, लेगिंग कर रहा है, तो आपको क्या करना है, अबाउट फ़ोन पर जाके बैकअप एंड रीसेट पर जाके फैक्ट्री रीसेट कर देना है फ़ोन को। फैक्ट्री रीसेट करने से आपको पता होगा लेगिंग का प्रॉब्लम जो होता है फ़ोन पे वो कम्प्लीटली फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो कम्प्लीटली फिक्स हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एमंग अस को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, यूज़ कर लीजिए, गेम प्ले करके देखिए, लेगिंग का प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों इतना सॉल्यूशन आपको कर लेना है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। लेगिंग के बारे में आपको और भी कुछ जानना है, कुछ सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमें सिंपली comment कर सकते हैं। तो हालांकि दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट सॉल्यूशन ऑलरेडी बता दिया है लेगिंग का, तो आप फॉलो कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.